तो कोरोना वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए देश भर में 21 दिन का लॉगडाउन है जिसके चलते गरीब वर के लोगों के सामने भोजन की समस्या खड़ी हो गई है इसी के चलते जैपूर में शाम, नाराण, जोतिश, शोध संस्थान की ओर से जरुतमन लोगों को खाद सामगरी वितरित की गई संस्थान के मंत्री तरुन्षर्मा के सानिद्ध में शहर के सेक्टर एक जेपी कॉलोनी शास्ती नगर जैपूर में लोगों को खाद रे सामगری वित्रित की गई जिसमें 4 किलो आटा, 1 किलो चावल, 1 किलो दाल, 1 साबून का वित्रन किया गया साथ ये भी बताया गया कि खाद्य सामगरी का यह वित्रन लॉकडाउन की अवधी में जारी रहेगा